Hey Plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friends, this video is all about hibiscus plant care for heavy flowering in the month of March and April. या फिर फ्रेंड्स आप इसको कैसे अपने स्प्रिंग गार्डन के लिए तैयार करोगे, तो ये पूरा वीडियो आज फ्रेंड्स इसी पे होने वाला है कि हमें इसे किस तरीके से फर्टिलाइज़ करना है ताकि हमें बहुत ही खूबसूरत से और नंबर्स में फ्लावर्स मिले स्प्रिंग सीजन में या फिर मार्च एंड अप्रैल में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको अपने ये कुछ प्लांट्स hibiscus के दिखा देती हूँ। ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, सभी में बर्ड्स वगैरह आ रही हैं क्योंकि फ्रेंड्स अब इनमें फ्लावरिंग होना शुरू होगी। क्योंकि फ्रेंड्स hibiscus जैसा कि आपको भी पता है एक एवरग्रीन पेरेनियल फ्लावरिंग प्लांट होता है, साल भर ही इसमें बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग होती है। बस कुछ टाइम के लिए जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तभी इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है। तो फ्रेंड्स अब इसका सीज़न आ रहा है, तो फ्रेंड्स हमें इसे अच्छे से फर्टिलाइज करना है, इसे अच्छे से फीड करना है क्योंकि ये एक हैवी फीडर है तो इसको फर्टिलाइज भी बहुत अच्छे से करना है। और फ्रेंड इस समय पर आप इसकी प्रूनिंग भी कर सकते हो। मेरे प्लांट्स में ऑलरेडी अब बर्ड्स बन रही हैं तो मैं प्रूनिंग नहीं कर रही हूँ, कुछ प्लांट्स में मैंने की हुई है। तो इसके लिए फ्रेंड्स फर्टिलाइज करने के लिए आपको ऐसे डिकम्पोज गोबर की खाद की ज़रूरत पड़ेगी। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स ये नीम खली है और आप बोन मील देख रहे हो जो कि मैंने twenty five twenty five percent लिया हुआ है। और फ्रेंड्स इसके साथ साथ मैं ये ले रही हूँ दो केले के छिलके जो फ्रेंड्स बिल्कुल सूखे होते हैं, वो मैं इन चार प्लांट्स के लिए ले रही हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स बनाना पील के बारे में आपको भी पता होगा कि ये बहुत ज़्यादा इसमें पोटेशियम जो होता है वो रिच होता है, इसके साथ साथ इसमें नाइट्रोजन का भी मॉडरेट लेवल में पाया जाता है। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा होता है आपके प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ के लिए भी। और फ्रेंड्स एक रीज़न और भी है मैं इसको मिला रही हूँ क्योंकि फ्रेंड जब आप बनाना पील अपने प्लांट में डालेंगे तो अमूमन hibiscus प्लांट के साथ ये एक प्रॉब्लम ये होती है कि उनकी पत्तियाँ पीली होनी लगती हैं। एक तो होता है फ्रेंड्स जो नेचुरल फिनोमेना होता है कि किसी भी प्लांट की जो लीव होती है वो जब वो पुरानी होती हैं तो फिर ओल्ड होके वो गिरती हैं। तो फ्रेंड्स एक वो होता है और एक होता है किसी चीज़ की वजह से या फिर ओवर वाटरिंग की वजह, अंडर वाटरिंग हो गया, या कई बार क्यों कोई न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से भी ऐसा होता है। तो फ्रेंड्स अब ये मैं सभी मिक्सचर को बहुत अच्छे से मिला लूँगी जैसे कि फ्रेंड्स मैं आपको दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस वजह से मैंने इसमें बनाना पील मिलाया जो कि फ्रेंड्स एक स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र होता है। और फ्रेंड्स आपके प्लांट की जो लीव्स के कलर को भी ऐसे बनाए रखने में भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, फ्लावरिंग को तो इन्हेंस करता ही करता है, तो बहुत अच्छा होता है। आप भी अपने hibiscus में स्पेशली फ्रेंड्स बनाना पील का चाह, चाहो तो लिक्विड फर्टिलाइज़र बना कर डाल सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स आप इसको ऐसे भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं इनको सबको अच्छे से मिला लूँगी क्योंकि मुझे इन्हें अच्छे से फर्टिलाइज़ करना है। और फ्रेंड्स जितने भी आप मेरे ये जो पॉट्स देख रहे हो ये सारे ही ट्वेल्व ट्वेल्व इंचेस के पॉट्स हैं। तो फ्रेंड्स इसमें मैं तीन मुट्ठी यानी कि तीन हैंडफुल अमाउंट मैं लूँगी अपने हाथ के बराबर। तो वैसे फ्रेंड्स आपको भी करना है। और ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स ये मेरे प्लांट में अब जो सूखी लीव्स हैं उनको मैं हटा देती हूँ। अब मैं इसमें तीन मुट्ठी भर कर ये डाल देती हूँ, ये जो फर्टिलाइज़र मैंने बनाया है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। और इसका फ्रेंड रिजल्ट भी मैं आप लोग के साथ फॉर श्योर शेयर करूंगी, क्योंकि फ्रेंड्स जब आप इसे अच्छे से फर्टिलाइज़ करोगे, क्योंकि ये एक हैवी फीडर जैसे कि मैंने आपको पहले से ही बता दिया है, तो अगर आप इसको फर्टिलाइज़ नहीं अच्छे से करोगे, इसके जो अपकमिंग सीज़न, जो फ्लावरिंग का सीज़न होगा, समर हो गया और स्प्रिंग सीज़न, तो फ्रेंड्स फिर उसमें अच्छे से फ्लावर्स आपको मिलेंगे नहीं। तो इस टाइम पर आप इसको ज़रूर अच्छे से फर्टिलाइज़ कर लीजिए। और फ्रेंड्स इसे मैं हाथ से ही मिला दे रही हूँ, क्योंकि जो सॉइल है वो काफ़ी सॉफ्ट भी है और मैंने गुड़ाई ऑलरेडी इसकी कर रखी थी, तो इसलिए मैं दोबारा नहीं कर रही हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, और आपको भी अपने पॉट में इतनी इतनी जगह छोड़ देनी चाहिए हमेशा, बहुत ज़्यादा भर के आप ऊपर तक मिट्टी या इसका जो पॉटिंग मिक्सचर ना बनाया करिए, ताकि कभी-कभी आप जब फर्टिलाइज इसको इस तरीके से करो या मंथली फर्टिलाइज आपको करना है तो फ्रेंड्स थोड़ी बहुत जगह उसमें होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैं ये तीनों ही मिक्सचर को डाल दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से मिल भी जाए सॉइल में भी। और फ्रेंड्स अब मैं आपको थोड़ा सा इसका जो बोन मिल हो गया और फ्रेंड्स आपका नीम खली हो गया उसका भी बेनिफिट बता देती हूँ। उसके साथ साथ ही फ्रेंड्स बोन मिल के बारे में तो आप लोग को भी पता होगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि वो रोज़ प्लांट के साथ मैजिकल वर्क करता है, वैसे ही फ्रेंड्स ये hibiscus के साथ भी बहुत ही अच्छे से वर्कआउट करता है, क्योंकि ये फॉस्फोरस में भी रिच होता है, कैल्शियम में भी होता है, नाइट्रोजन में भी होता है। तो फ्रेंड्स ये आपके प्लांट में जो बर्ड्स होंगी वो और ज़्यादा इससे निकलेंगी और फ्लावरिंग को भी ये इन्हेंस करता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपके प्लांट्स के जो रूट्स की ग्रोथ होती है उसको भी बहुत ही अच्छे से इंकरेज करता है। तो बहुत ही अच्छा एक ये स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र होता है जो कि बोन मील हो गया और लॉन्ग लास्टिंग भी होता है, काफ़ी टाइम तक आपके प्लांट की सॉइल में ये बना रहता है। अब नीम खली जो कि फ्रेंड मैं बार बार कहती हूँ कि नीम खली के तो बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, क्योंकि ये एक नेचुरल एनपीके भी होता है। इसके साथ साथ फंजीसाइड, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर के तौर पे बहुत अच्छे से वर्कआउट करता है। और नीम खली का फ्रेंड्स अगर बेनिफिट आपको देखना है तो उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगी, वहां जाकर आप उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। फ्रेंड्स hibiscus को एक बैलेंस्ड डाइट पसंद होती है, जैसे कि एक बैलेंस्ड आप इसको फीडिंग करेंगे तो बहुत अच्छे से आपके प्लांट में फ्लावरिंग भी होगी, आपके प्लांट में ग्रोथ भी बहुत अच्छे से होगी। वैसे फ्रेंड्स मेरे पास बहुत सारे hibiscus के प्लांट्स हैं, लेकिन फिलहाल के लिए मैं आपको यही चार करके दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो और ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको आप बहुत अच्छे से मिक्सअप कर लीजिए, सॉइल में मिला दीजिए जो भी आप फर्टिलाइज़र डाल रहे हो, और इसका जो रिजल्ट होगा फ्रेंड्स आपको अभी फ्रेंड्स मार्च ये जो फरवरी चल रहा है, फरवरी एंड तक में ही दिखने लगेगा। फ्रेंड्स जैसे ही एक हफ्ता हो जाता है आप कोई भी फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में डालते हो तो उसका रिजल्ट आपको एक हफ्ते से दस दिन में देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड्स आपको जब आप इसको अच्छे से सॉइल में मिला लेंगे तो इसमें पानी भी आपको अच्छे से डाल देना जितने भी प्लांट्स को आप फर्टिलाइज करते हो।
तो मैं फ्रेंड्स अब पानी इसमें डाल देती हूँ। तो आप ऐसे स्प्रिंकलर की मदद से या फिर आप फ्रेंड्स नॉर्मली आप वैसे भी पानी डाल सकते हो मग में भर कर भी। लेकिन फ्रेंड्स स्प्रिंकलर से थोड़ा से अच्छे से पानी डल जाता है और पत्तियों पे भी अगर आप छिड़क देंगे तो पत्तियाँ भी इसकी थोड़ी सी नीट एंड क्लीन और साफ़ भी हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको जब आप इसको फर्टिलाइज़ कर दीजिए तो पानी भी इनको अच्छे से डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल सही टाइम है जब आप इसकी चाहो तो प्रूनिंग कर सकते हो या फिर फ्रेंड्स आप इसके जो फर्टिलाइज़ करना है वो इस वक्त पर आप ज़रूर कर दीजिए ताकि आपके भी प्लांट में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो। और फ्रेंड्स ये देख सकते हो, ये मैंने ऑलरेडी प्रूनिंग इसकी पहले ही कर दी थी फ्रेंड्स। और ये देखिए अब इसमें देखिए कुछ की जो पत्तियां थोड़ी थोड़ी सी पीली पीली सी दिख रही हैं, तो फ्रेंड्स वो अगर न्यूट्रिएंट की कमी से होगा तो वो फ्रेंड्स बनाना पील मैंने डाल ही दिया तो उससे वर्कआउट कर जाएगा। और फ्रेंड देखिए कितने खूबसूरत से ये फ्लावर्स और बर्ड्स फ्रेंड्स आप देखिए कितनी सारी इसमें निकली हुई हैं। फ्रेंड्स इसी रीज़न की वजह से मैंने इनकी प्रूनिंग अभी कुछ प्लांट्स की नहीं की और कुछ की तो मैंने कर दी है जिनकी प्रूनिंग की रिक्वायरमेंट थी तो उनकी मैंने कर दी है। अगर आपके भी प्लांट्स में फ्रेंड्स बर्ड्स बनना शुरू हो गई हैं, आपका प्लांट हेल्दी दिख रहा है तो प्रूनिंग मत करिएगा। और अगर आपके प्लांट में बर्ड्स नहीं बनी है तो आप प्रूनिंग कर सकते हो अगर आपको जैसा भी शेप और साइज़ पसंद हो। और ऐसे ही फ्रेंड्स पुराने जो स्पेंट फ्लावर्स हैं उनको ज़रूर अपने प्लांट से हटा दीजिए। फ्रेंड्स hibiscus एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। बस इसमें एक यही दिक्कत होती है कि इसका जो फ्लावर होता है फ्रेंड्स वो सिर्फ एक ही दिन के लिए रहता है, मतलब वो एक ही दिन खिलेगा, उसके बाद दूसरे दिन आपको वो नहीं मिलेगा, अपने प्लांट पे लगा हुआ स्पेंड हो जाएगा। नहीं तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये प्लांट होता है, लेकिन नंबर्स में ये फ्लावरिंग करता है तो फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत आपका जो पूरा स्प्रिंग गार्डन होगा फ्रेंड्स वो देखने में लगेगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल फ्रेंड्स ये मस्ट आपको करना है अपने hibiscus प्लांट के साथ स्पेशली, तो ये काम आप ज़रूर कर लीजिए। तो फ्रेंड इस तरीके से अगर आप इनको फर्टिलाइज करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत से फ्लावर्स और आपका जो प्लांट होगा फ्रेंड्स, मैं एक चीज़ पे स्ट्रेस आउट हमेशा ये करती हूँ कि अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं भी हो रही है, अगर आपका प्लांट हेल्दी है, सबसे पहले कोशिश यही करिए कि आपका प्लांट हेल्दी रहे, उसकी लीव्स अच्छी से रहे, तब आप उससे ये डिमांड करिए कि वो आपको फ्लावर्स दे। कई बार लोग होते हैं कि नहीं हमें फ्लावर्स ही चाहिए, तो आप ओवर फर्टिलाइज भी कर देते हो या बहुत ज़्यादा उनकी देख रहे हो, तो ऐसा भी आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। बस जब इनकी रिक्वायरमेंट हो उतने ही समय आप इनको फर्टिलाइज़ करिए और टाइमली पानी दीजिए और सनलाइट दीजिए, तो आपका भी प्लांट फ्रेंड्स देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा और फ्रेंड बहुत सारी उसमें बर्ड्स भी बनेगी। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.